एंटरी हो चुकी है देराधून की टीम की सांदार एंटरी हो चुकी है यहाँ पार दरसक दिल कि दे सकते हैं और यहाँ पर अब एंटरी होने वाली है हरी दौर की टीम की यह देखिएगा हरदवार की टीम की एंट्री होती हुई यह आपर हो चुकी है और यह हरदवार की टीम की एंट्री यह हरदवार तो है दूसरी टीम हरदवार की मैं आपको तादू हरदवार की दो टीम ने पाडिसिपेट किया है इस चैंपियंसिप में और ये दूसरी टीम है हर्दवार की दोनों ही टीम है सेमी फाइनल में पुंच चुकी हैं और ये पहला सेमी फाइनल है चेंपियनशिप का देरादून बर्सीज हर्दवार 2 बहूं अंदार मुकाबला होने बाला है ये और यहाँ पर चीफ गेश्ट परिचा करते हुए सबी खिलाडियों से और यहाँ पर टॉस होता हुआ दोनों टीमों के मद्ध है देखने वाली बात है कौन टॉस जीतेगा और क्या चोईस करें और टॉस जीत लिया है रिद्वार ने और ग्राउंट लिया यानि की पहली रेड आने वाली है देरादून की पहली रेड आने वाली है देरादून की तो यहाँ पर पहली रेड आते हुए देरादून की टीम की तरफ से और राइट रेडर आते हुए जर्शी नंबर 0-1 यह है पहला सिमी फाइनल इस चैंपियंसिप का और यह आते ही बोनास बोनास ले लिया है बोनास ले लिया है कि टच पर खेलेंगे जर्शी नंबर 0-1 रेड करते हुए यह मैच की पहली रेड है पहली रेड में बोनास मिलने की चुका है और फुल इंजॉय करते हुए दर्सक और यह सिधार देशाई के छोटे बाहि सिधार रेड डालते हुए पहली रेड हरी दवार की तरफ से इसके बाद आपके तुकि घुरद्वार डिभर खुम लिए inee लात्वार खांग का हाई एमट्पबा बहुत अगला मैक चले हो क्योंकि ऐसे मी फाइनल मुकाबला है चार टॉप टी में छट चुकी हैं कल आप ये चार टॉप टी में आज बिडिंगी आपस में और साबान से इंग्रेट करते हुए जर्शी नमबर तीन साबान बहुत स्पीड आइस रडर के अंदर साबन ओहो रोसान गलती करने जा रहे थे लेकिन रोका टीम ने अभी मैच की स्थरुआत हुई है अभी अभी मैच की स्थरुआत हुई है अभी तो अनंद बाकी है ये आई यू जर्शी नमबर साथ ते रदून की रिडर बन्स अपना गेम तुकाते हुए बन्स जर्शी नमबर पाच पहरा टैकल टैकल ट्राइ किया और यहाँ पर पाच का डिफेंस हो चुका है देरादून का पाच का डिफेंस में गए है जर्शी नमबर पाच सफलिंग करते हुए ग्राउंड में यहां शेमी फाइनल मुकाबला है जो यह मुकाबला जीतेगी सिधे फाइनल में प्रिवेस करेगी और देरादुन की तरफ से रेड बार जर्सी नमबर जीरो एक रेड करते हुए उरी डिफैंस को हिलानी की कोसेश लेकेनी ऐसे में खाइनल मुकाबला है यानि की यह दोनों टीम तकडी है और यह टश के लेंग दिया बंस बार दूसरा पॉइंट स्रेडर का कॉर्णर पर ठाच और शीदे बंस बाहर और साबा इंबिस्ट्रेट करते हुए साबन बॉनस लिया है क्या बॉनस मिलेगा एरे फिरी द्वारा सेफ रिड डाल तुए बॉनस नहिंदिया अरे फिरी द्वारा बॉनस नहिं दिया और यह केस रिड़ पार श्यकड़ पैНетस है बॉनस ओन ऑनल technical moments onCl. अजय द्वारा तो यह क्या बॉनस मिलेगा नहीं बॉनस मिल चुका है मॉनस दे दिया Normal TWO हैा बॉनस मिलेगा और साबन बी स्टेट पर ओहहां दर लिए गया साबन को यहां पर तो टॉच करने का प्रियास और सिंगल था यह ज्ञत लेका डएक किया और यहां पर अज डेर्द उनकी तरब से पास का डिफैंस हो गया और यहां पर यह खेलते हुए को ना इनको पोट्ता कहा जाता है जर्शी नमबर आठ पास का डिफेंस तो कहला टैकल कर लिया है ते हरीदवायर की टीम ने बाहर जाते हुए जर्शी नमबर एक और यह जर्शी नमबर पांच बना रेट बार यह मुकाबला फस पस के चलेगा क्यूंकि दोनों यहीं टीम एक से एक से बढ़ कर रहे हैं ओहो जीव सेफ रेट करते हुए डोनों टीम में कुछ समय बाद ऐसा लगता है डूर डाई पर खेलना पसंद करेंगी और यह बिकेश रेट पर आते हुए बिकेश जर्शी नमबर 110 बिकेश बहुत सक्सेस्पूल डेटर है इस टूर्णेमेंट के बिकेश अपनी टीम के में डेटर साबित होते हुए बिकेश बहुन हास क्या क्या सांदार इसकी लाइस डेटर की क्या सांदा इसकील है इस डेटर की और यह जर्शी नमबर दो सिदार्थ पहली रेट में पॉइंट लेकर आये थे सिदार्थ देशाई के भाई सिदार्थ यह रेड में पॉइंट लेकर आये थे और यह एक किक चलाई दूसरा पॉइंट सिदार्थ का अन्ने मुकाबले में नचल के शिदेख फाइल में प्रदरसन दिखाते हुए सिदार्थ जर्सी नमबर दो लगातार दो रेड़ डाली है और दो पॉइंट निकालने हैं अपनी टीम के लिए विपक्षी टीम से और बिकेश रेड़ पार ओहो बड़ी ही आसानी से क्लेम किया कोने पर क्या टच देंगे रेफ्री देखने वाली बात है टच नहीं दिया विकेश ने बहुत कोशिकी टच लेने की लेकिन टच नह और यह आयू जिनका पिछली रेड में इनकी पिछली रेड में टैकल मारा था इनको राइट कॉर्णर ने चैन होल्ड जर्शी नमबर साथ आयू उस्तिर से फिरेड करते हुए क्या यह अटाम्ट करेंगे इस रेड में बांस बहुत एड़बांस दिखाते हुए इकोना क् इसी ही कोने ने आयू इसको टैकल मारा था और यहाँ पर सिद्दार सबसे काम्याब रेडर अपनी टीम के इस मैच के दो रेड दो पॉइंट किक लगातार कोने में लगाईं दो और काम्याबी मिली इस रेडर को थाड रेड आएगी देहरादून की यह है थाड रेड आने वाली है और टाइम आउट लिया यहाँ पर देहरादून की टीम ने और समझाते हुए कोच सहाब यह सही में फाइनल मुकाबला है थोड़ा सही से खेलिए और सब्टिट्वीट कर दिया गया आईउज को बाहर यहाँ पर नेरेडर को अंदर बलाया गया है और यह साथ का डिफेंस है और डू और डाई रेड है यह पूइंट लेकर आना पड़ेगा इनको डू और डाई रेड है जोसी नमर पांस को आते ही डू और डाई पर लॉंच कर दिया और यह सांदार टैकल सिदे सिंगल लैक डेक किया और सामने से सपोर्ट आया और टैकल काम्याबी रहा और यहाँ पर सावन इनकी भी थर्ड रेड है जरसे नमर पांस रेड पर गए हैं इधर से भी थर्ड रेड इधर से भी थर्ड रेड अभी इससे शुरू कर दिया है थर्ड डेड के लिए न पॉइंट लेने में काम्याब रही देरादुन की टीम और यहां पर विकेश रेट पर डिकेश फस्ट रेट होगी देरादुन की यह ओहो को ने पर टच किलेम किया और मिलेगा भी विकेश जर्शिन नंबर एक यारदास और पुत्ता बहार जाते हुए और यहां पर रेट पर गया है समय साबन बेश्ट अभी भी इनका एक पॉइंट रही अपनी टीम के लिए और वानस फेक वानस और फेक दिया सिदे बाहर सिदे बाहर फेका साबन को लगातार दो टैकल मार दिये साबन के और चार का डिफेंस बचा है मातरंदर और यहां पर रेड पर जर्शी नंबर जीरो एक चार का डिफेंस है दूसरी डेड है समय देहरादून की दूसरी नहीं पहली क्योंकि पिछली रेड में विके इस कॉर्णर पर टच मार कर पॉइंट रेकर गए थे और यहां पर सेफ रेड करते हुए देहरादून के रेड पर जो कि इसने अपनी टीम मेंच में सबसे काम्याब रेडर साबित हुए हैने सिधारत सिधारत इससे इस यश्मेशमे ने नए लेकिन इस मैच में अच्छर कलिए रेकाने हैं सिधारत एन गोई सिधारत यहां पर डो आपकी दोले सिथे narrating हा पर लिफन गहलते हुए और बांस राइट को ना और विकेस यहां पर रेड पर विकेस दूसरी रेड आईए ओहो ओहो क्या बहतरीन टैकल बंस दुद्वारा चीदे भॉलो लोगे और टैकल बहुत बहतरीन को ना बंस साबित होते हो पिरे टीम के लिए और सिदार धि पर को डुद की नंहीं कितने एक पूंट की रेड लेकिन फिर भी भी मुथ ही सांधार ती था आइसा लगा दो पॉइंट हैं लेकिन एकी पॉइंट दिया रेफरी ने सबसे काम्याब रेडर सिद्धार अपने टीम के रिए साविज होते हुए जो सिनमर पांच बॉनस अटेम्ट किया है क्या बॉनस मिलेगा क्या बॉनस मिलेगा के और के रेडर बाहर सीधे बाहर देकर मारा पपलिक सैक्ष, औरया पर सिद्धार्थ रेडर सबसे काम्याब रेडर अपनी टीम के रशीन मपर दो आए BBC तैकल नहीं हुए सिद्धार्थ रेड फोई ठींड डालते हुए नस नाम जीरो दो ते फिरेड़ डालते हुए और यहां पार रिश्यडिकर वापस होती हुए पूरा साथ का डिफेंस वापस आ चुका है ग्राउंड के अंदर देरा हरिद्वार का और ये रेडर सेफ है ये आउट है बाहर सीदे बाहर देकर मारा है और जैसी नमबर पांच रेड़ पर तीन का डिफेंस है सुपर टैकल ओन है अगर टैकल पड़ता है तो दो पूइंट मिलेंगे देरादून की टीम को क्या है ये रेड सेफ करेंगे ये आटैप्ट करेंगे सेड में और केक चलाई कोने पार सेफ रेड के बूरा फूलं एंज्वय पेपलेग एए पपलिक एक एक पुइंट पर आपको आपको पबलिक दौर है और ये आप इस सेफ रेड क्यूक्कि अगले रेड दिलने पड़ा गया सिद्दावत को पहला टैकल पड़ा है इस मैच का वो भी सुपर टैकल सुपर टैकल समय निरास है पूरी पूरी पूबलिक का सपोर्ट है समय हर्दुआर की टीम को और यह चे का डिफेंस बिकेस रेट करते हुए फिशले 5-6-4 के डिफेंस में बंस ने दूसरा टैकल मार दिया बंस ने क्या तकला खोना खेल रहा है यह लड़का बंस दो बार फॉलो वेग मारा दो टैकल मार लिए अकेरे ही बंस ने बिकेस के जर्सी नमबर 110 और दोवारा से सूपर टैकल ओन है यहाँ पर तीम कड़ फैंस है सूपर टैकल ओन है यहाँ पर दैरादुन की टीम से अगर इनके टैकल पड़ता है तो दो पॉइंट मिलेंगे इनको लेकिन सेफ रेड करते हुए यहाँ पर जर्सी नमबर पांच पुले लोना देना चाहिए देरादुन के मात्रे तीन खिलाड़ी बच्चे हैं ग्रांड के अंदर और यह सेफ रेड करते हुए सेकेंड रेड है यह हरी दुआर की तरफ से अगर यह सेफ आते हैं तो अगली रेड हरी दुआर की डूर डाई होने वाली और यह सूपर टैकल खा गए यहाँ पर लगाता और दो सूपर टैकल काम्याब हुए हैं देरादुन की टीम दौरा रेडर को समझ नहीं यहाँ था क्या करूं इसका फाइदा उठाते हुए देरादुन का डोडादो डिफएंस और यहाँ पर हरीदुआर का चे का डोड डेफैंस बचा ग्राउंट के अंदर और यहाँ पर चार का डोडादोन का और टैम आउट लिया लेकिन नहीं दिया र है राजून की तरफ से और यह से टाइम आउट लिया था सब्टिटुट करते हुए यहां पर कोना बदला है यहां पर कोने को बदला है और रिडर बढ़ाया है क्योंकि है रेड डूर डाई है कुछ साब को समझाते हुए देखते हैं स्ट्रेड में क्या होने बाला है दू और डाई रेड है यह पोइंट लेकर आने में कामियाब रहेंगे क्या गलती कर दी पुता ने जर्शी नमबर आठ को ना खेलते अपरी टीम का और गलती कर दी यहां पर फॉलो लोगे थे लेकिन फेक दिया जर्शी नमबर टैन ने और कामियाबी मिली यहां पर रेडर को पांच का डिफैंस हो गया दोनों ही पालों में और साबन बेस्ट टो टच क्लेम किया पैर मारा कल्यान के पैर में और टच भी मिला इनको और दुवारा से च्छे का डिफैंस आ गया ग्रांड में पूरा दे हरिद्वार का और यशी नमबर टैन रेड़ पार बहुत बड़ी यह डिफैंस चल रहा है समय हरिद्वार का बंस ने लागा तार तीन टैकल मारे हैं मातले कॉंट दिया है और हो खुद के ही पैर में कुडाली मालनी आपर बंस ने सैल पाउट हो गया है उनके सा शाबन बेश्ट शाबन बेश्ट रेड़ पर रेड़ करते हुए शाबन बेश्ट एक कोंट लेकर आया है बहुत समय बादम टीम के लिए बहुत बाहर एंटर प्रयास की आलिक नहीं मिलेगा और ये रेड़ार जस्ट नमबर 01 पाउच का डिफैंस है यहाँ पर क्या ही अट्रैम्ट करेंगे इस रेड़ में सफलिंग करते हुए पूरा समय लेते हुए यहाँ पर और ये दर्श नमबर 02 सिदार्थ रेड़ में जाते हुए पांच का डिफैंस है यहाँ पर बहुत बार बार केलते हुए सबसे काम्याब रेडर रहे हैं अपनी टीम के सिदार्थ अपील की ती डिफैंस ने थर्ड रेड आ लेकिन देफरी को पता है यह सेकंड रेड है ज्यादा प्रयास नहीं करेंगे थर्ड रेड बेखें लेगे को सिदार्थ होगी दोनों ही ट्यूम होगी और यह सेफ रेड देरा दून द्वारा और जर्शी नंबर दू थर्ड रेड आते हुई हरी द्वायर की इनको पोइंट राना पड़ेगा पोइंट राना पड़ेगा सिदार्थ को वरना यह वैसे भी आउट हो जाएंगे तोड़ते हुए लेकिन यह टीम में ही तोटने वाली कुछी सेकिन दस सेकिन वचे हैं लाश्ट कॉम्बिनेशन टैकल कॉम्बिनेशन टैकल और यहां पर इंजरी होती हुई गुट्रे में यह खिलाड़ी के अफिसियल टाइम आउट लिया गया यह पर और यहां पर टाइम आउट समाप्त और यश्टी नमबर टैन थार्ड रेड पर थार्ड रेड डालिंगे चार का डिफेंस है इसमयों और अधवांस थाई ओल्ड जिसका फादा उठाय यश्टी नमबर टैन ने कहा हो हो शाब यह मैच का टर्निंग पॉइंट हो चुकता है हिसाब का लोना पड़ रहा था कहां देरा दून को अब लोना पड़ने वाला है रिद्वार को अच्छी बाप सीखी यहां पर जशी नमबर टैन ने करा इपनी टीम की जो की को ना खेल रहे हैं रेडर है परी टीम के पांच नमबर सेफ रिड करते हुए सूपर टैकल पर खेलना जाते हैं दो का डिफैन्स है दो में खेलेंगे ज़शी नमबर टैन दो का डिफेंस तोड़ते हुए क्या ये सेफ रेडर आएंगे ट्राइब गलती करती तुवारा से है पांच नंबर ने रेडर है ये भी अब प्रिकास बचे हैं तिम खिलाडी ये अपने कोड में क्या ये खिलाडी वापसी करा पाएगा जैसे नंबर जूर पांच के वापसी करा पाएगा ये रोना पढ़ने वारा है ओहो प्रिकास को दे आवारा ये पावर ने पहला रोना पढ़ गया यहाँ पर पहला रोना पढ़ गया हरिद्वार की टीम को पहला लोना पड़ता हुआ टाइम आउट लिया यहाँ पर और यह शेटिम खचा-खच भरा हुआ है पब्लिक से यह मांसूर आवाथ और 21 बारा का स्कोर है यहाँ पर बहुत बड़ा अंतर ले लिया यहाँ पर हरिद्वार ने हरिद्वार के 21 है हरिद्वार के 12 है माप करना और दहरत उनकी 21 पॉइंट ओहो पोता गलते करते हुए गलती कर दी दुवारा से गलती कर दी और यहाँ पर पहला हाथ समाथ हो चुका है पहला हाथ का स्कोर है 22 बारा दस पॉइंट की लीड रे लिया यहाँ पर दहरत उनकी टीम ने और यहाँ पर हाथ टाइम हो चुका है दुष्टरे हाथ की पहली रेट करते हो जैसे नमर पाँच हरिद्वार की टीम से 10 पॉइंट की लीड रे लिया समय धरादून ने हरिद्वार से ओह ओह दुआ इस बार पहला टैकल किया है दुष्टरे आपका भंडरा ने रोसन है जिस्ता नाम कोना खेलती हुए देरादून का लगा तर्टस दिये थे आप पहला टैकल काम्या हुआ है वो दुष्टरे आप में जाकर पाँच का डिफैंस है हरिद्वार का 11 पॉंट की लीड रेली अब हरिद्वार की तीम ने 11 पॉंट की बड़त दे लिया है सेव रेट डालते हुए जोश्टि नमबर 001 देखते हैं कौन रेट पर आएगा हरिद्वार की टीम से लोश निमर जीरो दो रेड करते हुए अच्छे सबसे ज्यादा काम्याब यहीं रेडर है अपनी टीम से उनका नाम है शिद्दार्थ कितनी बार किक चलाई है अच्छे कांसे पॉइंट हो बॉन आफ ओ हो शिद्दार्थ को लगाता तीन टैकल पड़ चुके हैं कोई भी रेडर नहीं चल पारा हरिद्वार की टीम से और यह जो बंस केल रहे हैं बहुत बहुत बैतरीन को ना खेलते हो इस मैच में तीन टैकल मारे हैं इनोंने दो तो बिकेस को मारा और एक मारा था आई उसको जिस आई इसको मारा था सब्टीटूट कर दिया देहरदूर की टीम ने और यह जाशी नमबर जीरो एक रेड डालते हुए बहुत बढ़िया डिफैंस यहां पर चार का हरीदवार का हरीदवार की डिफैंस कभी भी वापसिए कर सकती है और यह साबान से रेड डालते हुए जा आप किये और अच्छा सब्लिंग करते हुए क्या यह डूर डाई में पॉइंट लेकर आप आएंगे देखने वाली बात है कुछी समय बचा है तेरा से बारा सेकिंद बचे हैं दस सेकेंड और नौ और टैकल हो गया यहां पर दोनों तरफ से डिफेंस बूलता हुआ हरी दुआर के रेडर अपने टीम के लिए इस मुकाबले में जादो कुछ खास नहीं कर पाया है और आपर सब्लिंग कर दिया गया है पूत्ता को जोशी नंबर ग्यारा अंदर आते हुए नया कोना बुलाया है यहां पर अंदर और सबन बिष्ट रेड पर अभी पहला ही आप हुआ है मात्र 11 पॉइंट की लीड है इस समय देरादून के पास कभी भी वापसी कर सकती हर दुआर की टीम लेकिन रेडर आउट बहुत तगड़ा डिफेंस है इस समय देरादून का दुआरा से 12 पॉइंट की लीड ले लिए विकेस की वापसी हो चुकी है ग्राउंड में जर्शिन नमरे 110 हिलेड करते हुए विकेस क्या ये सेफ रेड डालेंगे ये ट्राइ करेंगे ये लगातार बंस ने टैकल मारे है दो बिकेस के जो की राइड को रहे हैं बंस सेफ रेड करते हुए और ये वी सेफ रेड डालेंगे और ये सेफ रेड ओ टच केलें किया कॉर्णर के इन पे क्या टच मिलेगा टच लेने में काम्याब रहे जाशेंबर एक और ये रेड पर आए हैं देरा हरीद्वार के रेडर सेफ रेड करते हुए विकेश क्योंकि इनकी ये है रेड सायद डू अडाई थर्ड रेड है ये पोइंट रेना पड़ेगा यहां पर हरीद्वार के रेडर को क्या ये पोइंट लेने में काम्याब रहेंगे क्या ये पोइंट लेने में काम्याब दो होते रहती है हर किसी खेल में करिंगेंद्वार भी में रचिन नमबर टैयं में रेड पार तह का दूसरा लोना पड़ने वाला है रेडुबार को पासा चारवार को कि अद्वार कोई हैं कि दूसरा लोना पड़ने वाला होई है Đ deaf लग्रह meat सेफ रेट डालते हुए इन्तियार करेंगे उनको रेट में नहीं जाते हैं जर्श नमर 11 हुए सेफ रेट करते हुए और ये बिकेस थर्ड रेट पर दो का डिफेंस से सुपर टेकल आवाना और उनके सामने हैं बंस जोनों ने इनके लगातार दो टेकल लिये हैं बंस क्या टैकल पड़ेगा लोना पड़ गया अभी केस ने लोना मार दिया चार पंड की रेड अब तो बहुत बड़ लेडिया इस समय इस मुकाबले में देरादून की टीम ने बापसी करना नामंकिन चाहिए इसा लग रहा है क्या बापसी करा पाएगी कर पाएगी लियार द्वारा टैकल अब बंड पॉइंट एक और पॉइंट से बड़त ले ली यहां पर जैरादून की टीम ने बोनस क्या बोनस मिलेगा इनको सेफ रेट करते हुए यहां पर रेटर कुछ खास नहीं कर पा रहे हरी दुवार के जिसका रॉन की टीम पिछल रही है और साबन बेश्ट रेट पर आये हैं मात्रे की पॉइंट लेकर आया है पनी टीम के लिए साबन बेश्ट इस मुकाबले में अच्छा प्डबर्क है सा सब्सक्राइब किया है क्या मिलेगा तर्स दिया है यहां पर कोने का बाहर जाना पड़ेगा रूसन को कि जोशी नमबर दास कि इस डेडर को सब्सक्राइब के तौर पंधा गुलाया था जिसने बाप सीव कराई देहरादून की और दो लों ने दे चुकी है यहां पर देहरादून की टीम हरद्वार की टीम को यह लगबग अच्छे खासी बड़त ले लिए यहां पर बीस सब्सक्राइब पास और शावन बिस्ट रेड़ पर आत हुए कि अब आप से घरापाएंगा पिनी टीम की पिछली रेड़ में पॉइंट लेकर गये थे सावन क्या इस रेड़ में भी वही रिदम रखेंगे साबन बिस्ट लेकिन यहां पर से प्रेड और बिकेस रेड़ जर्श नंबर 11 जिनने लोन दिया था चार पॉइंट की रेड मारी थी दो डिफेंडर प्लस दो ओल आउट पॉइंट टोटल चार पॉइंट की रेड दागाई थी दो के डिफेंस में इसके कारण करण हर्दवार को दूसरा लोना पड़ा था और यह बोनस फेक बोनस यहत पॉइंट करते ही बिना किसी के तच के रोभी नहीं जा सकते और टाइम आउट लिया यहां पर दैरादून की टीम ने और यहां पर टाइम आउट समात्वर शिदार रेड पर शिदार शुरुआ ठी च्छल में बहुत अच्छा के लिए सिदार अपनी टीम के लिए सिदार क्या यह बोई हम रख पाएंगे द्वारा से शुरुआथ कितने पॉइंट की रेड आइए कितने पॉइंट की रेड क किया ये सुपर्रेड हो सकती है आपर गिंदी दोबॉइंट टीन पॉइंट की सांदारेड करते हुए चुदार्थ ने शुरुआ सब्सक्राइब गेम दिखाया अपना टीम की बाप्सी करते हुए सिदार्थ लोने की कदार पर आचकी है देहराद उनकी टीम और यह बाफसी कराते हो जर्सिंबर 0-1 कोने पर किक चलाई और हातों में लगा बाहर जाते हुए सारंग सतरंग जो भी नाम है इनका यो लिखा जर्सिप्रेंट के और यह तीन गड़ फैंसर सुपर टेकला होना है सिदार देड़ पर ओहो सिदार देशाई सिदार देशाई है यह पापर फोल्डेड करते हैं यह बीच से निकल जाते हैं और बीच से द्वार निकलने का प्रयास लेकिन दवोश लिए गया कोने द्वारा टू पॉइंट मिलेंगे क्योंकि यह सुपर टेकल और आपर इंज्री होती हुई जर्सी नमबर एक के इस मुकाबले में दो इंज्री हो चुकी हैं और यहां पर विकेश रेड़ पर पांच का डिफैंस है पांच का डिफैंस है पूरा समय लेती हुए विकेश दस मिनट बचे हैं तिम इस मुकाबले के पूरा समय लिया यहां पर और टाइमाओट लिया है क्यूंकि इनका एख लाड एंजर हो गया है और टाइमाओट समा साबन बिश्ट्रीड पार चार का डिफैंस है सबसे कड़ा डिफैंस माना चार का डिफैंस क्या यह अपने टीम की बापसी कराएंगे अभी बाप लेकिन दैरादुन ने दुवार से वापसी कर लिए और ये साबन विश्ट अच्छे पॉइंट लेकर गए टीम के लिए एक इस मुकाबले में अल्दित्र खिराले इंजड हो रहे हैं कि लगता है उन अच्छे से बॉम अपनी की अपनी बॉडी का इंजरी का एकी करण होता है बॉडी को अच्छे से गरम नहीं करना ठीदे ग्रॉंड में घुज़ाना जाशी नमबार एक है यार्दास बॉनस करें किया क्या बॉनस मिलेगा विकेश को पूरा समय लेते हुए क्योंकि कुछी छड़बचे हैं इस मुकाबले का निलड़े आने में विकेश पूरा समय लेते हुए और ये टाइम आउट परमेश को अंदर बुलाया जा रहा है और जर्शी नमबर एक बाहर जाते हुए साबद बिश्ट और पर आएंगे शाब बिश्ट यह पर आने वाले यां पार पर हुशुअ प्सूपर टेखलाउ नहीं है यह एट कोरोन अर लेफ्ट कोरोणर की कमान समय सब्सक्राइब और परमेस राइट कॉर्णर की समाल कमाल समालते हुए ओह कितने पॉइंट की रेड है यह कितने पॉइंट की दो पॉइंट की रेड यानि की लगभाग लोना पल चुका है देहरादून की टीम को साबन विष्ट ने अंतीम छड़ों में अच्छे पॉइंट लाए अपनी ट ऐसी गलती रही कर सकते आप टीम के में कॉर्णर है और ये दो के डिफेंस में साबन विष्ट साबन विष्ट दो के डिफेंस में साबन विष्ट क्या सूपर टैकल पड़ेगा ये सूपर टैकल पड़ेगा क्या सूपर टैकल पड़ गया साबन को दो पॉइंट मिलेंगे बाफसी करती हुई दरद उनकी टीम दुवारा से एक खिलाड़ी ने बाफसी करता है जिसका नाम है परमेज सर्मा और यह सेफ रेड डाल कर पुरा समय लेंगे इस रेड में क्यूंकि कुछ ही समय बचा है इस मुकाबले का नड़ायाने में कोई दर्सक्दीर का नेराज है क्योंकि सब चाहते हैं थे कि हरदबार की टीम जीते और यहां पर तीन के डिफेंग्स में सुपर टैकल ओन है और यह एंकलोड एडवांस दो पॉइंट की मांगा यहां पर लेकिन एकी पॉइंट दिया यागा कल्याड का यह अपनी टीम के में डिटर है सिद्धार अच्छे पॉइंट किलेम किया है इन्होंने विपक्ची टीम से लेकिन और खिलाडियों ने साथ ना दिया जिसके करान यह है मुकाबरा लगबाग दैरादून के पक्च में है बॉनस ले लिया है साय राइट से राइट कोने से पॉइंट दे लिया यहां पर जर्शी नंबर दस ने इस रेडर ने अच्छी पाफ सिकराई है अपनी टीम की सब्टिट कर के तोर पर इस रेडर को अंदर लाए गया था जिसने अपना काम किया और यह एक और पॉइंट पर मेंज का क्या सायद अब लोना पड़ेगा या गलती दोराएगी हर दोर की टीम भही जो लगाता दोरा रही है दो तिन लेडरों से अंदिम की राड़ी को यह पॉइंट दे देते हैं बोनस ओहो गलती कर दी मैं आपको बोल रहा था बही गलती दोराते हुए बही गलती दोराते हुई टीम देरादून की कोई ने कोई फिलर चुल कर देता है जिसके कारान लोना नहीं पड़ता हर देरादून की टीम को दोनों खिलाड़ी को एक तरब ले लिया यहाँ पर ओहो रिस्टोल करने का प्रयास लेकिन क्या दोरा बही गलती दोराएगी हर कभी कोई फिलियर छेड़ देता है कभी कोई इस बार देखते कौन छेड़ेगा कि यह बॉनस लेंगे लास्ट फिलियर है यह और बहुत कम समय बचा है बॉनस ले लिया क्या देखते हैं कि एरिडर आउट होगा या पॉइंट लेगा हो एंकल होल्ड किया कोने द्वारा और अभी काम्याब रहा तीन पॉइंट पहला लोना पड़ गया यहां पर अभी भी लीड में होगी देरादून की टीम 27-22 का स्कोर है 27-22 का स्कोर 27 पॉइंट है देरादून के और एक हजार दस बिकेश रिड़ पर यह पहला से में फानल मुकाबला कड़ा चल रहा है पूरा दोनों टीमें टाइट खेलती हुएं पूरा सामय लेंगे बिकेश और यह रिड़ आने वाली है देरदून की तरफ से माप करना हरी दोहर की तरफ से जैसे नमर पांच बहुत समय बाद रिड़ पर आएं यह क्या यह पॉइंट रेकर आएंगे प्रिटिंग के लिए बॉनास बॉनास किलेम किया ओहो रिडर आउट कल्यार दुआरा सामने से बिलोक आया और सपोर्ट भी मिला जसके करना टैकल हुआ जब से मर पांच का और मात्र पांच का डिफेंस बचा है थिरी मिनट बचे हैं ल और यहाँ पर पूरा समय लेती है जशी नम्वर्दास इस रेटर ने अच्छी वाप्सका आई अपनी टीम की जशी नम्वर्दास से ब्रेड आप साभान बिष्ट रेड पर आएंगे आपस साभान बिष्ट रेडर ने निरास किया है एज़़वार की टीम को डिडर ने न लग बाग 70% 80% निकल चुका है इनकी आजसे में काबला जाशी नमबर दास रेड़ पार अगला मुकाबला है उत्तरकासी वर्षी धर्दवार एक के विमत है जो दूसरा से फैनल होने वाला है वो भी मेरे चैनलम पर आपको मिलेगा और इचार की डिफेंस में कोना खेलते हुए बंच जिसमें अच्छी खासी गलती की है ओ लेकिन इस बार टैकल कर दिये गए जसी नमबर टैन कोई गम नहीं होगा क्योंकि यह मुकाबला जीत चुकी है लगबाग देरादून की टीम यह है में डेडर अपनी टीम के और यहां सब्सक्राइब गलती की है और यहां पर जर्शी नमबर यह घरदास बिकेस रेड़ पार क्या यह बुरा समय लेंगे रेड़ में तालिया बज़ रही है दरसक दीट का सेन के लिए 29-45 माप कीजिए 29 हैं हरिद्वार के 45 हैं देरादून के इतनी अच्छी लीड ले लिया है कि आप दो मिनट एक मिनट में कुछ नहीं हो सकता और यहां पर दवोच लिया गया सिदार्थ को आप खुछ नहीं हो सकता इस मकाबले में हरिद्वार का क्यूंक है मुकाबला हर चुकी है रिद्वार पूरा समय लेंगे विकेश पूरा समय लेंगे विकेश इस मुकाबले में सोरी मापकी जिस रेड में पूरा समय काटेंगे क्या ट्राइए करने जा रहे हैं विकेश यहां प्राकास के सब्सक्राइए और यह सेफ रेड करते हुए सायदीस मुकाबले की है लास्ट रेड है ओहो एडवांस एंकलोल्ड बन पॉइंट मिला है देरादून हजवार की टीम को यहां पर मुकाबला समात होता हुआ फुद ही आरमान लिया पर रेडवार की टीम ने खुद को समर्पित कर दिया देरादून की टीम के सामने और यहां मुकाबला जिद चुकी है देरादून की टीम बदाई हो देरादून आप सेमी फैनल जित चुके हैं और आपने फैनल में प्रवेस कर लिया है